The curved surface area of a right circular cone is 12,320 centimeter square. If the radius of its base is 56 centimeter, then find its height. तो यहाँ बात की जा रही है एक कॉन की जिसका कर्व्ड सरफेस एरिया हमें गिवन है, दैट इज 12,320 सेंटीमीटर स्क्वायर। साथ में इस पूरे कॉन का रेडियस भी हमें बताया कि दैट इज 56 सेंटीमीटर। और अब हमें इस कॉन की हाइट को फाइंड करना है। तो कैसे करें? हाइट हमें निकालनी है, रेडियस हमें गिवन है, तो हाइट और रेडियस इससे हम कैसे निकाल सकते हैं हाइट? सोचिए इसका कोई रिलेशन है? यस, हमने स्टडी किया था कि जब भी किसी एक कॉन में हमें स्लांट हाइट यानी कि इंक्लाइंड हाइट निकालनी हो तो उसका फॉर्मूला होता है L is equal to root H square plus R square. ये एक फॉर्मूला है जो एच और आर में हम एक रिलेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर मैं एच की वैल्यू निकालना चाहूँ तो कैसे निकाल सकते हैं? पहले तो हम इस पूरे का स्क्वायर कर देंगे यानी कि स्क्वायरिंग बोथ साइड ताकि रूट हट जाए। तो ये हो जाएगा L square is equal to H square plus R square. तो एच स्क्वायर क्या हुआ? L square minus R square, यानी कि देखो रेडियस तो हमें पता ही है, बस एल मिल जाए तो एच निकाल सकते हैं। अब ये एल कैसे निकालें? तो अब देखो हमने रेडियस का यूज किया जो गिवन था, बट साथ में कर्व्ड सरफेस एरिया भी तो गिवन है। अब कर्व्ड सरफेस एरिया, एक कॉन का कर्व्ड सरफेस एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है पाई आर एल। अब ये कर्व्ड सरफेस एरिया हमें गिवन है दैट इज 12,320। तो मैं इस एक्सप्रेशन से दोस्तों एल की वैल्यू निकाल सकता हूं ना। कैसे? पाई की वैल्यू 22/7 हमें पता ही है, रेडियस गिवन है दैट इज 56, तो एल की वैल्यू निकालना कितना ईजी है। तो राइट हैंड साइड को जब सॉल्व किया तो आंसर आया 176 एल। अब एल की वैल्यू निकालनी है तो 176 को हम दूसरी तरफ ले गए। सो 12,320 को डिवाइड किया जब 176 से, सो एल की वैल्यू आ रही है 70 सेंटीमीटर। ग्रेट। तो अब हमारे पास जो एक्सप्रेशन है यहाँ एल की वैल्यू पुट कर देते हैं। तो 70 का स्क्वायर ये हुआ 4900, 56 का स्क्वायर हुआ ये हुआ 3136। जब इसे सॉल्व किया तो फाइनल एच स्क्वायर की वैल्यू आ रही है 1764। बट हमें तो एच की वैल्यू चाहिए, तो अगर मैं स्क्वायर को उठाऊंगा तो दूसरी तरफ रूट आ जाएगा, और जब आप 1764 का रूट लेंगे तो आंसर आएगा 42। और यही एच की वैल्यू निकालनी थी, that is height of cone, जो कि आ रही है 42 सेंटीमीटर। देखो यूनिट्स लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा, यूनिट्स कई बार हम मिस कर देते हैं और इसी के मार्क्स हमारे कट जाते हैं। तो देखिए हाइट लेंथ है और यहाँ पर हमारे क्वेश्चन में जो लेंथ है वो सेंटीमीटर्स में ली गई है, दैट्स वाई हाइट भी सेंटीमीटर में ही आई है। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, जहां पर हम हमारे इसी Sample Paper का क्वेश्चन नंबर 5 सॉल्व करेंगे। आई एम श्योर स्टूडेंट्स आपको ये लेक्चर काफी पसंद आया होगा और ऐसे ही मजेदार तरीके से अपने हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिए PuStack app को, जहां पर आपके पास और भी बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, जैसे कि back exercise solutions, tip videos, sample papers and much more. So what are you waiting for? Download the app now.